हाई मेरा नाम डॉक्टर मन्जुश्री कोठेकर है और मैं सूरिया आईवीएफ में एक आईवीएफ स्पेशालिश्ट हूँ और आज के हमारे एफबी लाइफ का टॉपिक है आईवीएफ फेलियर वाट नेक्श यानि कि आईवीएफ फेलियर के बाद आपके सामने और क्या क्या आउप्शिन्स है अभी तब तो अपने गूगल वगरे से बहुत कुछ नॉलेज अचीव किया होगा आपको जो पता ही होगा आईवीएफ के बारे में प्रिफली शुरुआत में थोड़ा सा बताऊंगी तो आईवीएफ की शुरुआत पिरेट के सेकंडे से होती है आपको 10-12 दिन के इंजेक्शन दिये जाते हैं आपके फॉलिकल्स बढ़ाया जाते हैं और जब आपके फॉलिकल्स रेडी हो जाते है तो उसके बाद आपका एक प्रोसिजर होता है अंडर अनेस्टेशिया जिसमें हम आपके एग्स निकाल लेते हैं फिर उन एग्स को हम के साथ फ्यूज़ करते हैं उससे एंभ्योस बनाते हैं उन एंभ्यूस को kulture किया जाता है और उन एंभ्योस को हम ट्रांसिफर करते हैं आपके यूट्रस के अंदर या तो सेंटуमी डकस हुए या नहीं? अगर beta seg positive है मतलब embryo implant हुआ है and the इस पोजिटियू sign. और अगर beta seg negative है? इसका मतलब embryo implant नहीं हुआ और यह हमारे IVF failure के level में आ जाता है. तो पहला question आपके दिमाग आएगा कि IVF में 100% guarantee क्यों नहीं है? हम तो सारा काम बाहर करसे हैं acre तो एक्चुली हम सारा काम बाहर नहीं कर रहे हैं हम सिर्फ 50% काम बाहर कर रहे हैं और 50% पार्ट इसके भी डिपेंड करता है कि जो हमने इंब्रियो अंदर छोड़ा है वो श्टिक हो पाएगा या नहीं हो पाएगा इसके लिए इस नेवर हंड़र परसंट अगर आपको सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इस नेवर हम सब्सक्राइब कर रहे हैं कि हर एंब्रियो का एक पर्टिक्लर पोटेंशल होता है श्टिक होने का हमें ऐसा ही बनाया गया है फ्यूमन एंब्रियोज को फ्रीज़़ें मैं आपको साइंटिफिक्ट बता रही हूं कि हर एक हुमन एंब्रियो का एक पर्टिक्लर पोटेंशल होगा अगर हम दो एंब्रियो अंदर ट्रांसफर करते हैं तो दोनों काम मिलके अगर अच्छे एंब्रियोज है तो तो यह ऐसा क्यों है इस लाइक फार्मिंग जब हम खेदी करते हैं तब हम भले बाकी सब चीजों की तयारी करें यह से कि हम मिट्टी की मशागत अच्छी करें अच्छे सीड्स लाए उसको अच्छा फटिलाइजर डाले लेकिन फिर भ हमने जो सीड डाला है उसमें से पौधा आयेगा ही और उससे हमें जो आउटपुट मिलना चाहिए वो मिलेगा ही विकांट गारेंटी हंड़ेट परसेंट सिमिलरली यहां पे भी हंड़ेट परसेंट कोई भी नहीं दे सकता कि जो एंब्रियो हमने डाला है वो श्टिक इसका मतलब है कि 45-50 परसेंट तक चांस है कि वो श्टिक नहीं होगा and it can be a failure also तो अभी हमें एक question पूछा है Mr. Ragheep ने कि उन्होंने पूछा है कि what happens if IVF is not successful IVF is not successful मतलब जो हमने एंब्रियो डाले थे वो श्टिक नहीं हुए है that means we'll have to make another attempt for pregnancy another attempt क्या रहेगा that depends हमें फहले सोचना पड़ेगा कि हमने जो एंब्रियो डाले थे वो श्टिक क्यों नहीं हुए उसका हम पहले reason find out करने का कोशिश करते हैं एंब्रियो का quality कैसा है endometrium कैसा था हम कुछ correction कर सकते है क्या दोनों में सी किसी चीज में अगर दोनों भी अच्छे ही थे और कुछ fault नहीं निकल पाया है तो what else can we do हमें फिर से ट्राइ करना चाहिए क्योंकि जैसे मैंने बताया हर एक cycle का एक particular chance है हर एक embryo का एक particular potential stick होने का इस बार वो embryo stick नहीं हुआ इसका मतलब ऐसा नहीं कि next time हम try करेंगे तो भी वो stick नहीं होगा तो इसके लिए हमें बाकी कुछ causes है क्या नहीं वो देखके correction करके possible होगा तो second attempt try करना चाहिए अभी Mr. Bimal Pradhan ने हमें पूछा है कि how long is the IVF process from start to finish तो there are two parts of IVF process one is making an embryo second is transferring the embryo तो making an embryo starts from second day of your cycle the female partner cycle हम 10-12 दिन के injections देते है और around 14th day को वगरे उनका एक रिट्रीवल होता है जो procedure है under anesthesia so this is you can say 14 to 15 days part duration is required for making the embryos उसके बाद transfer same cycle में होगा या नहीं होगा it will depend on the hormonal status of the female मतलब उनका हम estrogen and hormone का लेवल चेक करते है उनके अगर ज्यादा follicles grow हुए है और अगर hyper stimulation का possibility लग रहा है उनको bloating है थोड़ा सा फ्लूर जमा हो गया है इसके बाद second cycle में हम उनका frozen embryo transfer करते है बट frozen embryo transfer is not as stressful as making the embryos बना रहे तो उनको daily injections लेना है तो 15 days period is उनको जब time पर सब medication लेना है time पर scans के आना है but frozen embryo transfer is just like your natural pregnancy thing अपको सिफ tablets यह जाहेंगे शुरुआत में scans भी less frequently होंगे which you can adjust with your work timings also अगर same cycle में transfer हो रहा है तो whole process takes around 25 days और हमें result around 31st 32nd day को मिल जाएगा कि हम successful है या ने और अगर transfer same cycle में नहीं हो रहा है next cycle में हो रहा है तो making the embryos will take 15 to 20 days और उसके बाद वले cycle में transfer होगा so roughly you can say two months अभी मैंने आपको IVF failure के बारे में बता दिया निर्मल प्रधान ने हमें पूछा है कि is IVF painful यह question बहुत बार बहुत सारे patients के दिमाग में होता है और इसकी बज़े से बहुत सारे patients IVF का ट्रीट्मेंट पोश्पोन क करते रहते हैं इतने लेवल तक पोश्पोन करते हैं कि उस टाइम पर कभी-कभी उनके सेलफ एक से आइवेफ को भी नहीं पाता है तो IVF is not at all painful ठीक है थोड़ा discomfort है उसमें क्योंकि यह जो हम injections देते हैं उस टाइम पर आपके follicles बढ़ने लगते हैं उसकी विज़े से आपक कुछ difference notice नहीं होगा लेकिन next 5-6 days last part of those 10 days उसमें हो सकता है कि बड़े ओवरीज है इसके लिए आपको थोड़ा सा abdominal discomfort है इस लाइक हाविं तो थोड़ा सा discomfort रहेगा थोड़ा सा bloating रहेगा थोड़ा constipation रहेगा यह सारे चीज़े रहेंगे इस इड़ नापको सीवियर के लिए pain killers लेने पर रहे इस टाइप का pain नहीं होता है बड़ डिसकंफर्ट रहता है उसके बाद जो process है जिसमें हम आपके follicles में से AIDS निकालते है और एक रिट्रिवल का process it happens under anesthesia तो obviously हम anesthesia दे रहे तो उसका pain अपको feel नहीं होगा और उसके बाद भी 2-3 दिन आपको थोड़ pain is not the main thing वहाँ पर सो जो pain का आपको डर लगता है वो दिमाग से निकाल दीजिए injections का discomfort रहेगा for a short period of time but that is required hormonal injections के सिवा हम नहीं आगे जा सकते हैं but that is for 10 to 11 days उसके बाद आपको discomfort वगरे रहेगा 2-3 दिन के लिए उसके बाद pain expected नहीं है so unless there is any other complication it is not painful okay अभी शुभम तैगी ने हमें पूछा है where are eggs and sperms and embryos store so उनको store किया जाता है liquid nitrogen में special cryocans होते हैं lab में and the temperature at which they are stored is minus 196 degree Celsius तो उसके पहले उनको जब normal temperature पे है वहां से उनको vitrify किया जाता है so that eggs रहे, swarms रहे या embryos रहे so that उसी stage में वो static रहेंगे जी stage पे हम उनको freeze कर रहे है और उसके बाद उनको liquid nitrogen के cans में रखा जाता है in cryocans का liquid nitrogen हम periodically refill करते रहते हैं that is one part of our quality assessment also कि कोई lab अगर बराबर से periodically refill नहीं कर रहा है तो the embryos will not survive so हम उसको periodically refill करते रहते हैं ताकि वह embryos अच्छे तरह से रहे and once frozen they can be frozen maximum up to five years safely okay अभी अमर नात अरोरा ने हमें पूछा है कि is second cycle of IVF more successful so ऐसा तो कुछ है नहीं कि first cycle में success नहीं मिलेगा और second cycle में ही success मिलेगा and as far as I am concerned I can tell you कि every doctor gives his 100% in the first cycle itself तो जो भी हमें try करना है हम पहले cycle में ही अक्छी तरह से पूरा try करते हैं but जैसे मैंने बताया हर बार हर cycle का एक particular chance of success मिलने का हर embryo का एक particular potential stick होने का तो अगर first time अगर stick नहीं हो पाता है because of some reason तो second cycle के पहले हम और ज्यादा assessment कर दें कि exactly क्या wrong हो सकता है तो यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि what can be the reasons of IVF failure तो basically reasons तो बहुत सारे हैं लेकिन मैं अगर उनको divide कर लो तो it boils down to two things only first is either the fact can be what can be with the embryo second is the second possibility is the fault can be with the endometrium मतलब या तो जो हम डाल रहे है है बीच वहां पर प्राब्लम है या फिर जो मिटी है वहां पर प्राब्लम है तो embryo के अंदर अगर कुछ fault रहेगा it can come from the egg और sperm क्योंकि एग और sperm से ही हम embryo बना रहे हैं तो हम उनका quality improve करने का कोशिश करेंगे और जो embryo बनते हैं उनको हम अच्छी तरह से सेलेक करें जैसे कि morphologically हम उनको देखके अच्छा ग्रेडिंग करके अच्छे ग्रेड के ही embryo सेलेक करें उनको ब्लास्टोसिष तक ग्रोग करें और ब्लास्टोसिष बनता है तो ही हम उनको अंदर डाले इन समर्केस हमें जिनटिक आनलेसिस भी करना पढ़ता है जिसे हम बोलता है PGT ME Dalton sweet एश् размकिश 25 अधिक तेस्टी जो एक बाय शिसे हम कर सकते हैं कि after the first failure then obviously second time there are more chances of success but second cycle of IVF is more successful than first cycle of IVF we give our 100% in every cycle of IVF हमें हर साइकल में ही पिशन को प्रेगनेंट बनाना होता है okay अभी मिस्स कुहू डी ने हमें पूचा है की can she consume naturally after failed IVF अभी इसका रीजिन इसके आंसर के लिए पहले हमें यह देखना पड़ेगा कि आपको IVF की जरूरत क्यू पड़ी थी मतलब अगर आपका unexplained infertility का case है आपके eggs है sperms है husband के uterus भी okay है और tubes भी open है मतलब जो भी facts जो भी चीज़े हम चेक कर सकते हैं वो सारी चीज़े okay है और फिर भी आपको प्रेगनसी नहीं हो रहा था जिसे हम बोलते unexplained infertility और उसके लिए आपको IVF लगा तो definitely आप naturally consume हो सकते हो क्योंकि आप unexplained infertility में there was something which is inhibiting the fertilization proper fertilization of the eggs and sperm और उसके बाद जो embryo बन रहा है उसका quality अगर अच्छा नहीं है या embryo stick नहीं हो रहा है तो pregnancy नहीं होता है बट किसी cycle में naturally भी अच्छा follicle बन सकता है अच्छा एग आ सकता है एक अच्छा स्वां वहां तक मौझ गया और embryo बन गया अच्छे quality का तो definitely you have a chance of conceiving naturally even after failed IVF but we cannot predict कि कब होगा कितना chances है कौन से cycle में होगा that is something we cannot predict but अगर कोई रीजन ऐसा है जिसमें pregnancy हो ही नहीं सबता है नहीं जैसलिकि कि किसी के अगर tubes blocked है अगर दोनों fallopian tubes blocked है तो वहां पर natural pregnancy का चांस नहीं है IVF के सिवा वहां पर और कोई option नहीं है तो यहां ऐसे cases में IVF failure के बाद natural pregnancy रहने का chance zero के बराबर रहेगा लेकिन unexplained infertility के cases में definitely the patient can conceive even after a failed IVF natural okay अभी असना किनान ने हमें पूचा है what should I do after failed IVF okay so first of all first advice is don't get depressed because every cycle has a particular chance of success that means every cycle has a particular chance of failure also so first and foremost is your mental health don't get depressed failure can happen अगर IVF cycle fail हुआ है then we need to find out कि क्या reason था failure का was the fault with the embryo or was the fault with the endometrium अगर हम embryo quality improve करने के लिए और कुछ कर सकते है जो हमने नहीं किया था यह हम embryo के better selection के लिए और कुछ कर सकते है जो प्रिवेस cycle में नहीं किया था that we can try next time in the second cycle there are some cases जहां पे कुछ भी fault नहीं मिल सकता है मतलब embryo भी हमने अच्छी तरह से select किया है blastocystha pre-implantation genetic testing भी किया था and that was also normal the endometrium was also endometrial receptivity check करने के लिए भी एक अलग टेस्ट होता है जिसे हम endometrial receptivity array बोलते हैं जहां पे we take the sample from endometrium and we test it कि whether that endometrium is receptive or not वहां पे जो some 200 से उपर genes है जिनका activation होना चाहिए for the endometrium to be receptive वो जीन activate हुए है या नहीं वो चेक किया जाता है and अगर वो activated नहीं है तो उसका मतलब endometrium receptive नहीं है and accordingly we treat the patient with extra or less progesterone उसी तरह से जिस तरह से जिस तरह से जिन activation का report आता है so that is something extra we can do for the endometrium but there are some cases of implantation failure या IVF failure जहां पे in spite of doing everything we have checked the endometrium we have checked the endometrium still हमें pregnancy नहीं मिलता है so that means that just means we need to try again with better quality of injections with some different kind of injections and again transfer the embryo inside and हो सकता है कि उच ताइम पे हमें success मिले क्योंकि there are some reasons which are still beyond the reach of science कि exactly क्या था exactly क्या नहीं हुआ embryo endometrium के बीच में जिसके बिज़े से implantation नहीं हुआ that is something हमें अभी कुछ कुछ चीजे पता नहीं है but we can just try again and see next time second time में वो होता है and second time पे conceive हो सकते हैं अभी मेगना दास ने हमें पूछा है what are the potential side effects of undergoing IVF यह question इस तरह से भी पूछा जाता है कि मैं कितने IVF cycles कर सकती हूं doctor maximum limit है क्या IVF के side effects IVF मतलब हम सिर्फ embryo बहार बना रहे है so it's a natural process which we are doing outside so IVF के side effects पूछना मतलब natural pregnancy के side effects कूछने के जैसा ही है the only thing which we are doing extra in IVF is हम injections दे रहे हार्मोनल injections to grow extra follicles naturally एक ही follicle बढ़ता था हम ज्यादा follicles बढ़ाने के लिए हार्मोनल injections दे रहे है so because of these हार्मोनल injections there can be some temporary side effects कुछ 10-20 days के लिए आपको जैसे मैंने अभी बताया hyperstimulation जैसा जैसे symptoms सा सकते है अभी जिस तरह से हम IVF practice करते है we don't let the patient go from back to worse अगर ऐसा कुछ लगता है कि hyperstimulation हो सकता है तो हम उसी तरह उसी stage पे उनके intervention करते है so that patient का hyperstimulation सेजियर नहीं हो लेकिं अगर होता है तो भी this is a temporary side effect these are temporary things and whatever hormones we give they are flushed out from your body that they are excreted through your urine so अभी अपने IVF किया तो इसका six months के बाद कोई long-term side effects आपको नहीं दिखेगा so अगर आप long-term side effects से बोलते हो तो कि बात करते हो तो there are no long-term side effects because of undergoing IVF but yes short-term side effects in the form of hyperstimulation can happen also एक और बात आपको consideration में लेनी होगी वो है the emotional and financial stress of undergoing IVF financial stress stress और को पता ही है injection cost and everything but emotional stress also वो चीजय ताइं पर करना injections लेना और होग लगाना हर बार की अभी मैं embryos जानूंगी तो मुझे ट्रांसफर में सक्सफर के बाद success मिल लेगा and if it doesn't happen so emotional health also can get affected and that is why before undergoing the treatment it is very important to understand what are your chances of success and your doctor should explain you everything in detail कि हम क्या करने वाले है और हमें क्या expected है तो आप expectation के साथ जाओगे तो ये emotional damage होने का chance काम परे अभी हैरी पी नी हमें पूचा है कि what are the options after failed IVF so after failed IVF we need to find out first what is what was the reason of that failure as I told you कि fault can be with the embryo or fault can be with the endometrium और उसके हिसाब से हमें investigate करना पड़ेगा हमें देखना पड़ेगा कि exactly कहां पे हम improvement कर सकते हैं embryo का quality improve करने के लिए हम क्या कर सकते हैं embryo बनता है एग और सपर्म से तो हम एग और सपर्म का quality improve करेंगे तो definitely embryo का quality improve होगा एग और सपर्म का quality improve करना is a very difficult task और उसमें basic चीजों से वेडिशीं भी इंवोर्ड है basic चीज़े मतलब अच्छी lifestyle healthy lifestyle dieting अपका वेट भी optimum होना चाहिए obesity under nutrition नहीं होना चाहिए and also the antioxidants like coenzyme q and vitamins these will help to improve the egg or sperm quality in long term like two or three months के बाद उसके बाद हम जो next embryos बनाएंगे उनका हम better selection कर सकते हैं how can we select a better embryo एक तो morphological assessment की embryos microscope से देखके कि कौन से उसका grading किया जाता है cell कितने cells है cells में कितना fragmentation है उसकी हिसाब से हम embryos को day five तक grow कर सकते हैं जिसे हम बोलते हैं blastocyst सारे embryos blastocyst stage तक नहीं जाते हैं usually fifty to sixty percent embryos ही blastocyst stage तक जा सकते हैं तो यह तरह का exam है embryos के लिए और जो embryo इस exam को pass करेगा वही अच्छा रहेगा और वही हम use करेंगे तो हमें चादा chances देंगे success के और हम genetic test भी कर सकते हैं embryos का जिसको हम बोलते हैं pre-implantation genetic testing जिसमें हम embryo से कुछ cells निकाल के उनका genetic test करके देखते हैं कि उनमें सारे chromosomes है यह नहीं है विकाज अगर वो embryo जनेकिक लिए अबनॉर्मल रहेगा तो भी उसके इस्टिक होने की chances कम है but if we select genetically normal embryo by PGT और उसको हम अंदर transfer करेंगे तो हमारे chances of success are more similarly endometrium को अच्छा करने के लिए हम hysteroscopy करके देख सकते हैं कि uterus के अंदर कुछ point है क्या कुछ चोटा polyp या चोटे-बूटे इस्टिक होते हैं अंदर कुछ मेडिसेंस होते हैं प्लाजमा या गरनुलोसाइट को अंदर डालके विकन सी कि उसकी बज़े से आपका अगर आपका इंब्रियो अच्छी क्वालिटी का नहीं है अगर आपका इंडुमेट्रियम अच्छी क्वालिटी का नहीं है अगर आपका इंडुमेट्रियम अच्छी तरद से गरो नहीं होता है if you have a hydrosalpins which is not treated that also can affect your chances of success if you have any medical condition like particularly the female partner like obesity diabetes uncontrolled I mean to say yeah thyroid condition uncontrolled the OB it can also affect there are some blood conditions wherein uh thrombophilia and all that blood may thromb clotting ज़्यादा होने की बज़ से भी रिकर्रेंट इंप्लेंटेशन फेल्योर हो सकता है so the list is endless I can say there are multiple things which can affect the chances of IVF success one one more important thing which can affect your chances of IVF success is the quality of lab where you are doing the treatment because IVF में हम एक human life body के बाहर बना रहे हैं तो हमें पूरा जैसे human body में वो embryo बंदा था जैसे वो grow होता था उसी तरह का environment उनको लाब में देना होता है ideally and if we cannot give that kind of environment to the embryo outside यह किस case में होगा अगर लाब का quality maintenance अच्छा नहीं होगा तो ऐसे हो सकता है जिसकी विज़े से जो embryo grow होगा उसका potential कम होगा stick होने का so that is very important where you are doing your treatment okay अभी काथी रावत ने हमें पूछा है how many attempts does it take for IVF to work तो अगर हमारा सब कुछ अच्छा बनता है embryo endometrium everything तो हमाई हमें first cycle में भी success मिल सकता है ऐसे कुछ नहीं कि हमें इतने attempt करने के बाद ही success मिलेगा और there is no upper limit for trying also SNA की part cycle try किया उसका बाद मैं try ही नहीं कर सकती हो ऐसे भी नहीं है I have seen patients who have tried like eight nine times और उनको उसके बाद success मिला है लेकिन हमारा जो aim रहता है जो goal रहता है it is always to make the patient pregnant in the first cycle itself अभी Rana Ayub ने पूछा है why is it necessary to have so many eggs while undergoing IVF okay very good question Rana so naturally हम जब pregnancy होता है तो it happens with only one egg so आप जो सोच रहे हो बहुत ही logical है कि अगर one egg से naturally pregnancy हो सकता है तो हमें IVF में इतने सारे eggs क्यों बढ़ाने पड़ते हैं तो the thing is that IVF का जो में जो में प्रोसेस है जिसमें हम आपका eggs बाहर निकालते हैं और XC के technique से जिसे हम बोलते है own pickup उसके बाद XC के technique से egg और sperm को हम fuse करते हैं और embryo बना के हम उसको अंदर छोड़ते हैं तो इस प्रोसेस इसल्फ कोस्टी सम्थेंग प्रफ्ली वन लाइब अगर हम यह सिर्फ एक ही फॉलिकल के साथ करेंगे तो कभी कभी एक फॉलिकल था वीप्ती रहेगा 10 follicles में एक follicle empty रहेगा, मुझे 9 eggs तो मिल जाएंगे, उसके बाद मेरे embryos बन जाएंगे, लेकिन एक ही follicle है और वो empty रहेगा, तो हमारा पूरा attempt वेस्ट करा, कभी-कभी उससे मिलने वाला एग अच्छा नहीं है, मैच्छा नहीं है, या अच्छी quality का नहीं है, या fertilization नहीं हो पाया उससे, या उससे जो embryo बना है, वो अच्छी quality का नहीं है, तो मेरा chances कम हो जाता है, क्योंकि मैं अगर दो अच्छे embryos, अच्छे quality के embryos डालती हैं, देन I can assure at least 50 to 60% chance of success, लेकिन अगर मेरे पास एक ही egg है, तो वहां से मुझे एक ही embryo बनेगा, और वो quiz quality का बनेगा, that I cannot tell, लेकिन मेरे पास अगर 10 या 7-8 eggs रहेंगे, तो उसमें से 3-4, it's like a pyramid, 10 eggs रहेंगे, तो उसमें से 9 mature निकलेंगे, उसमें से 8 fertilize हो गए अच्छे से, और जब तक हम grow करते हैं, तो वह सकता है, उस stage तक मेरे पास 3-4 embryo रहेंगे, तो उसमें से मैं best embryo select करके डालोंगी, तो मैने सक्सिस का चांस अच्छा रहेंगे, SO that is why to improve the chances of success to have better embryo selection, we need to have more eggs, secondly we are doing all the procedure which cost you something, and with single follicle, Parent вып Viv, ₚ उसमें लोओ तो अच्छा रहेंगे, तो all the cost will go in wide, so that is why it is necessary, it is necessary to have so many eggs while lender wronged IV, but we make an attempt, कि बहुत ज़्यादा इह रहेंगे, this is called as controlled hyperstimulation and there are cases जहां पे this has not worked तो natural cycle IVF का भी option दिया जाता है जहां पे हम आपका जो naturally एक follicle बढ़ा है उस ते ही हम eggs निकालते हैं उससे embryo बनाते हैं और उसको हम ट्रांस्फर करते हैं I hope that this has satisfied your question अभी दीपक शर्मा ने हमें पूचा है does the process change if using donor eggs or sperm the process of IVF remains the same okay क्योंकि IVF या एक्सी हम eggs और sperm के साफ कर रहे हैं तो the process वो तो सेम ही रहेगा लेकिन donor egg में eggs हम donor के लेते हैं आपके eggs नहीं लेते हैं because of some reason जो आपसे discuss किया जाएगा obviously और उसके बाद ही वो decision लिया जाएगा usually the donors are young in age like 30 years से कम होते हैं they have their own child in case of female donors I am talking about और उसके बाद ही वो donate कर सकते हैं by law तो here the eggs are known to be fertile because they have their own child one at least one तो इसके लिए we expect कि हमें जो एक quality मिलेगा वो अच्छी quality के eggs मिलेंगे अच्छी number में भी मिलेंगे at least seven to eight तो हमें मिल जाएंगे तो इसके लिए वहाँ पे हमारे chances of success are little bit better than self either लेकिन किसी को self में भी उतने eggs मिल रहे हैं तो obviously उनको donor eggs का option suggest ही नहीं किया जाता है या advice नहीं किया जाता है similarly donor sperm also अगर self sperm है और अच्छी quantity में है sperm का count जो है 15 million per ml के उपर होना चाहिए इसमेंसा 40% मोटाइल होने चाहिए तो उसके हिसाब से अगर sperm अच्छी quality के है तो donor sperm का option नहीं advice किया जाता है लेकिन अगर वहां पर कुछ issue है या किसी को sperm count zero हो जाता है जो sperm होता है तो वहां पर हमें donor sperm use करने पड़ते हैं तो before taking the donor sperm it is seeing कि वह sample में count अच्छा है या नहीं उसके बाद ही उनको लिया जाता है तो obviously donor अगर quality अच्छा रहेगा तो हमारा chances of success will be more but the process essentially remains the same okay Drisha Joshi has asked how soon can I get pregnant after failed IVF अगर आपने अभी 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 if you have recently undergone IVF cycle if you have recently undergone ovum pickup तो probably your ovaries are little bit bulky और उनको normalize normal size में आने के लिए थोड़ा time लग सकता है one of one month you say essentially and उसके बाद you can try for your next cycle also so maybe अगर आपका ओवरीस normal size में है if the follicular growth was not much या फिर आपका जो अपने जो attempt किया था उप्रोजन embryo transfer का था and there were no varian injections involved तो you can try immediately after that failed IVF cycle as well immediately in the second cycle okay Anishika Sharma ने पूछा है will I lose eggs faster if I take fertility drugs that result in multiple eggs ovulating and releasing each month okay this is also a very good question I will say Anishika so यह जो एग रिजाव का concept है it's like what you can say back storage of a shop कोई दुकान रहती है तो पीछे माल आके पड़ा हुआ रहता है तो जो जब वो माल मंगाते हैं they ask for like three months का माल and then उसमें से suppose you can say milk tetra packs है जिनका three months का expiry है उसमें से हरोच 5-5 आगे रख देते हैं for selling so similar way में nature हमें जब women is born उसके साथ एक particular number of follicles आते है it's like a back storage और उसी में से हर मंथ कुछ आगे आ जाते हैं कुछ आगे रखे जाते हैं उसमें से एक follicle grow होता है till the last stage and the rest are destroyed in that process atrophy हो जाता है उनका so suppose second deco scan पे हम देखेंगे तो five six follicles मुझे लिख रहा है उसमें से मैं कुछ नहीं करूंगी so naturally एक follicle बढ़ेगा लेकिन बाकी के four ऐसे लिए की महीं पे रह जाएंगी they will get destroyed in that process जब हम IVF करते हैं तो यह जो आगे हुए follicles है उनको ही हम grow कर रहे है हम backstorage से follicles को नहीं आगे अला सकते हैं तो जो आगे आए हुए जो आइदर ग्रो होने वाले थे यह अट्रोफिय होने वाले थे उनको ही हम grow कर रहे so you will not your egg reserve will not reduce faster because of you undergoing multiple IVF cycles okay okay Ankeetha Somkar ने हमें पूचा है what are the chances of getting pregnant with IVF so it depends on what how many embryos we get and what are the grades of the embryos अगर मैं दो अच्छे ग्रेड के embryos transfer करती हूं तो I can roughly say cumulative chance of making you pregnant is 50 percent 45 to 50 percent one embryo has roughly 30 to 35 percent chance of implantation sticking और मैं दो डालूंगी तो it will be 45 to 50 percent अगर मैं single embryo डालूंगी and day 5 का डालूंगी blastocyst का तो roughly I can say 40 percent chance है but the embryo grade should be good so this is a dynamic thing and there is no one single answer to this question and it depends on the embryo grade as well as the endometrial quality okay Rakesh Chandra Tiwari ने हमें पूचा है what causes recurrent implantation failure so there are multiple reasons but जैसे मैंने पहले बताया कि अगर मैं classify करूंगी reasons को there are basically two types of reasons either the fault is with the embryo or the fault is with the endometrial okay abhi next Tarun Dayal ने हमें पूचा है what is the most common reason for IVF failure most common reason for IVF failure abhi जैसे मैंने बताया that the fault can be with the embryo or with the endometrium and in 70 percent of the cases the fault is with the embryo and 30 percent of the cases it is with the endometrium so the most common reason we can say the fault that the embryo which we transferred was not of a good quality was not of a good grade it stopped its growth or it was not genetically normal so that is the most common reason of IVF failure okay abhi Nabh Dixit ने हमें पूचा है how many failed IVF before success so there is nothing like that हम अगर सब कुछ अच्छे quality का हमें मिल जाए first first cycle में ही to हम first cycle में ही successful हो सकते है ऐसे कुछ नहीं कि एक failure के बादी सक्सिस्फुल हो सकते है ऐसे कुछ नहीं कि एक failure के बादी सक्सिस्फुल हो सकते है Minit Mishra ने हमें पूचा है Hi doctor what should I do after failed IVF so after failed IVF we should try to find out what was the reason of failure of that IVF cycle then we should try to make good quality embryos we can do pre-implantation genetic testing for that embryo so to make sure that it is genetically normal we can also work on your endometrium by doing the advanced tests like histoscopy or endometrial receptivity array and after that we can try the second cycle okay so I think I think I have answered all the questions till now if you have still more questions you can contact us at this number in our clinic in Santa Cruz area or you can come for consultation to ask further questions okay thank you bye have a good day okay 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 okay